Is it amazing, is it amazing, sorry, classroom become a spaceship. Classroom your eyes, imagine that your class in is a spaceship zoo. In ten minute you have entered in space. आंखें बंद करो और सोचो कि तुम्हारी क्लास एक अंतरिक्ष यान बन गई है। तुम शून्य से दस मिनट में अंतरिक्ष में पहुंच गए हो। तुम्हारा यान अब पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। अब बताओ, क्या एक जगह बैठ भी पा रहे हो? यहाँ पे दिया है क्वेश्चन पूछा है, what about your hair, क्या तुम्हारे बाल, बालों का क्या हाल है? मतलब सारे क्वेश्चन पुटअप किए जा रहे हैं कि क्या क्या हो रहा है। आगे दिया है it is amazing, कुछ तो कमाल है। On the earth when we throw sometimes up it come down, when we throw a ball up in air it fall back, we are able to catch it. On the earth we don't keep floating around, when we will we fill a glass or bucket with water it's stay there. पृथ्वी पर कुछ भी उछाले तो वह आप वापस नीचे आता है। बाल उछाल कर वापस पकड़े तो पकड़ पाते हो ना। पृथ्वी पर तो हम तैरते नहीं फिरते हैं, मतलब पृथ्वी पर हम तैरते नहीं हैं। पानी रखते हैं तो गिलास में रख, रख रहता है या बाल्टी में टिका रहता है, बुलबुले बन कर के घूमता नहीं है। यह कमाल का पृथ्वी है, पृथ्वी का ही कमाल है, हर चीज़ को अपनी तरह खींच सकती है। Sunita Williams went three thousand, three hundred sixty kilometre away from the earth in the spaceship. Sunita Williams पृथ्वी से 360 किलोमीटर दूर स्पेसशिप में गई थी। सोचो 360 किलोमीटर कितना दूर होता है। तुम जहाँ रहते हो वहाँ से 360 किलोमीटर कौन सा शहर है। Sunita उतनी ही दूरी पर पृथ्वी से बाहर गई थी। आगे सब क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं, उसको फिल करवाया जाएगा। यहाँ पे प्रोजेक्ट वर्क दिया गया है। ये प्रोजेक्ट वर्क आपको अपने टी, टीचर और सहपाठियों की सहायता से इस प्रोजेक्ट को करना है। आगे दिया है लकीरें आखिर कहाँ हैं, where are the lines really, लकीरें आखिर कहाँ हैं। Sunita describe her view of the earth from the spaceship. The earth look so beautiful and amazing, we could watch it for hours. From the windows of spaceship we could clearly see the curved space of the earth. Spaceship की खिड़की से पृथ्वी को देख देखकर Sunita बताती हैं पृथ्वी बहुत ही अद्भुत और सुंदर दिखती है, इतनी सुंदर कि उसे घंटों तक निहारते रहो। अंतरिक्ष से पृथ्वी को गोलाई भी साफ दिखती है।
आगे यहाँ पे दिया है शिक्षक संकेत दिया गया है, इसमें आपको शिक्षक द्वारा इसका प्रोजेक्ट कराया जाए, प्रोजेक्ट वर्क है। Look at the photograph of of the earth taken from spaceship from such photographs today we know what the earth look like but thousand of years ago. तुम भी देखो हमारी पृथ्वी का यह फोटो जो दिया गया है स्पेस से लिया गया है। स्पेस से क्या किया गया, लिया गया है। आज तो यह फोटो देख पा रहे हैं पर हजारों सालों लोग कल्पना ही कर रहे थे। भला पूरी पृथ्वी कैसी दिखती है, कोई वैज्ञानिक जानने की कोशिश करे कर रहे हैं कि पृथ्वी कितनी बड़ी है और घूम कैसे घूम रही है। फोटो को देखकर बताओ। Look at the photograph and tell. Photo को देख करके इसमें आपको भरना है, इसके क्वेश्चन दिए गए उसको बताना है। आगे दिए उजैरा और समीर की बातें आगे बढ़ती हैं। Uzaira, see there are lines between the different country on the this globe, are such line also there are on the earth. Uzaira, globe पर तो सारे देश के बीच लकीरें दिखाई देती हैं, क्या पृथ्वी पर ऐसी लाइनें खींची होती हैं? समीर, लकीरें होती हैं, हमारी किताब में इंडिया के नक्शे में भी है, देखो राज्यों के बीच लाइनें साफ दी गई हैं। उजैरा कहती है अगर हम दिल्ली से राजस्थान जाएंगे तो क्या रास्ते में ज़मीन पर ऐसी लाइनें दिखेंगी? आगे दिया है Look at the map of your country and tell. अपने देश के नक्शे को देखो और बताओ इस। When we Sunita saw the earth from space she found the earth very beautiful. Many thought come to her mind as she describe it. जब Sunita ने अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखा तो वह बहुत ही सुंदर लगी और इसके उसके मन में कई ख्याल आए। Sunita कहती इतनी देर दूर से बस इतना दिखता है पृथ्वी पर समुद्र कहाँ है और ज़मीन कहाँ है, अलग अलग दे, देश नहीं दिखते। ज़मीन का देशों से में बंटवारा तो हमारे ही हमारा ही किया हुआ है। ये लाइनें तो कागज़ पर ही होती हैं। मैं चाहूँगी तुम भी इसके बारे में सोचो कि लकीरें आखिर कहाँ हैं। चलो आसमान से देखें, चलो आसमान से देखें। तो समीर कहता है He close one eye and move the can back and forth while looking at the moon. एक आंख बंद करके चांद की तरफ देख देखते हुए और सिक्के को थोड़ी थोड़ा आगे पीछे करते हुए मैं चांद को सिक्के से छुपा सकता हूँ। उजैरा, वाह, इतने बड़े चांद को इतने से छोटे सिक्के से छुपा दिया। तुम भी सिक्का लेकर चांद को छुपाने की कोशिश करो सिक्के को, मतलब आप बच्चों को कहा जा रहा है कि तुम भी ऐसा करो।